हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास थ्री का English unit five the balloon man. ठीक है, चलिए अब हम अपना यूनिट स्टार्ट करते हैं। Does a balloon man visit your market? करे क्या बैलून मैन आपके मार्केट में आता है? Let's see what this balloon man brings with him. कह रहे चलिए देखते हैं कि जो बैलून मैन है वो अपने साथ क्या लेकर आता है। ठीक है, चलिए अब हम पोएम पढ़ते हैं। He always comes on market days and holds balloons, a lovely bunch, and in the market square he stays and never seems to think of lunch. कह रहा है कि जो बैलून मैन है वो हमेशा बाज़ार के दिनों में आता है, जब बाज़ार का दिन होता है तब, और वो अपने हाथों में बैलून पकड़े होता है, बहुत प्यारा प्यारा बैलून का गुच्छा वो अपने हाथों में लिए होता है। ठीक है, बंच मतलब होता है गुच्छा। ठीक है, और क्या होता है कि वो, वो मार्केट में एक चौक पे, चौराहे पे खड़ा होता है और उसको कभी भी नहीं देखा गया कि वो अपने लंच के बारे में सोच रहा हो, दोपहर के खाने के बारे में सोच रहा हो, वहाँ पे खड़ा रहता है और अपने बैलून को लिए। ठीक है, आगे देखिए, आगे है they are red and purple, blue and green. ये बैलून के बारे में बताया जा रहा है कि बैलून के जो कलर हैं वो कैसे हैं। तो बैलून है रेड, पर्पल, ब्लू और ग्रीन कलर के, बहुत सारे कलर के बैलून हैं। ठीक है, and when it is a sunny day the cart and people gets between. कह रहा है कि लेकिन जब सनी डे होता है, बहुत ज़्यादा जिस दिन धूप निकलता है उस दिन क्या होता है, लोग छुपे हुए होते हैं, नहीं निकलते हैं ज़्यादा। और देखिए आगे है you seen them, you see them shining far away, लेकिन आप जो बैलून मैन है उसको दूर से ही देख सकते हैं चमकता हुआ। ठीक है, आगे देखिए क्या कर रहा है, आगे कह रहा है and some are big and some are small. कह रहा है कि कुछ बैलून्स जो हैं वो बड़े होते हैं और कुछ बैलून छोटे होते हैं। All tied together with a string. कह रहा है कि लेकिन उन सबको वे सब एक साथ धागे से बड़े हुए होते हैं, बंधे हुए होते हैं। ठीक है, and if there is a wind at all they tug and tug like anything. कह रहा है कि अगर वहाँ पे थोड़ी हवा हो तो क्या होता है, बैलून बैलून ऊपर की तरफ खींचने लगते हैं, उसमें खिंचाव होने लगता है। ठीक है, some day perhaps he will let them go and we shall see them sailing high and stand and watch them from below, they would look pretty in the sky. फिर कह रहा है कि सम डे, देखिए लिखा है सम डे यानी किसी दिन, परहैप्स मतलब शायद, he will let them go कि ऐसा होता है किसी दिन कि जो बैलून मैन है उनको जाने देता, ऊपर छोड़ देता आकाश में, और हम लोग जो है उसको ऊपर आकाश में उड़ते हुए देखते, नीचे से खड़े होकर ऊपर उसको देखते उड़ते हुए, कितना अच्छा और कितना सुंदर वो आकाश में लगता। ठीक है, चलिए इसमें का न्यू वर्ड्स देख लेते हैं। न्यू वर्ड्स है बंच। बंच मतलब होता है गुस्सा, सॉरी गुच्छा।
और स्क्वायर, स्क्वायर का मतलब होता है चौक, यहाँ पे इसका चौक मीनिंग होगा। सनी, सनी मतलब होता है बहुत धूप वाला दिन, गर्मी। टग, टग मतलब ऊपर खींचना, ऊपर की तरफ खिंचाव होना, ठीक है। तो चलिए इसमें का थोड़ा सा क्वेश्चन भी देख लेते हैं हम। क्वेश्चन दिया है where does the balloon man stand, balloon man कहाँ खड़ा होता है? तो बलून मैन मार्केट में चौक पे, चौराहे पे खड़ा होता है, ठीक है। What happens to the balloon balloons when there is a wind, कह रहा है कि अगर वहाँ पे हवा होता तो बैलून का क्या होता, अगर हवा होता तो क्या होता है, बैलून में ऊपर की तरफ खिंचाव होता। आपने भी देखा होगा अगर हवा में आप बाहर बैलून लेकर निकलोगे उसको बांधकर धागे से तो उसमें ऊपर की तरफ खिंचाव होगा, ठीक है। What does the child like to see the balloon man do, अब कह रहा है कि जो बच्चे हैं उनको बैलून मैन को क्या करते देखना चाहते हैं, तो चाहते हैं कि जो बैलून मैन है वो बैलून के सारे बंच को छोड़ दे ऊपर आकाश में और उड़े तो कितना अच्छा लगेगा, सारे रंग बिरंगे बैलून एक साथ आकाश में उड़ेंगे, उनको देखना सच में बहुत अच्छा लगेगा लगेगा। तो बच्चों ये वीडियो आपको कैसी लगी, उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करें।